आज की वीडियो में हम देखेंगे progress 6 यह sequence and series की last question and answer की progress है जिसको हम देखते हैं लास्ट topics हमने देखें थे harmonic progression के and कुछ ऐसी series होती है जिनका some हम find out करते हैं कुछ formulas की help से sigma notation की help से हमने उनको formulas को implement करना होता है series के अंदर और हम some find out कर लेते हैं तो उस तरीके के questions और हम इस series इस progress में देखेंगे स्टार्ट करते हैं question number 1 से question number 1 है find the inner term of the HP HP के लिए inner term आपको find out करनी है तो HP के लिए direct आपके पास solution यह होता है कि उसको convert कर लो AP में तो हम यहाँ पे change कर ले रहे हैं AP को तो हमारे पास यह होगे 27, 12 and 17, A की value आई 2 and D की value आई 5 तो then उसके बाद अब हम last term निकाल लेंगे फ्रेंस last term हमारे पास इसके लिए formula है A plus N minus 1 का D तो put करने पर हमें में मिला last term 5 N minus 3 तो friends यह भी हमारे पास last term जो है यह AP के लिए है HP के लिए हम इसको इस तरीके से लिखेंगे तो हमारे पास last term आगए HP के लिए 1 by 5 N minus का 3 अगला question देखते हैं तो हमारे पास यहाँ पर अगला question है 2 square plus 4 square plus 6 square plus dot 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 so on and 2 N का whole square तो इस तरीकी का question को हम solve कैसे कर सकते हैं हमारे पास sum find out में हमें करना है friends यहाँ पर इसने हमें लिखा नहीं है कि sum find out करना है लेकिन जब भी आपको series में plus दिखता है terms के बीच में तो मतलब आपको sum find out करना है तो आप उसके लिए sum to N terms वाला formula जो की APGP और AGP के लिए हमने देखा था वहाँ आप लगा सकते हैं series में लेकिन यहाँ पर यह हमारी series कुछ अलग तरीके की है तो इसके लिए हम वो formulas लगाएंगे जो हमने last video में देखे थे सबसे पहले इसके लिए हम two common ले लेता हैं यह series से क्योंकि two easily common आ रहा है पूरी series में से अब यह series हो गई sum to N terms लेकिन N terms का square हो रहा है साथ साथ तो यहाँ पर direct formula यह लग सकता है इसकी जगापे तो हम यह put कर लेंगे यहाँ पर sum जो terms है उनका square हो रहा है और sum करना है तो हमारे पास यह formula उसके लिए है तो put कर लेंगे formula तो हमारे पास solution आया 1 by 3 N, N plus 1 2 N plus 1 का answer तो यह हमारे पास पूरा answer आ गया है sum निकालना उस solution का अगला question देखते हैं हमारे पास वही अगला question एक series हमें given है 1, 2, 3 जो multiply हो रहे हैं आपस में and so on ऐसे ही series चलती जा रही है तो इस तरह के equation को इस तरह के series को हम कोशिच करेंगे कि कैसे उन sum वाले formulas का use करके solve कर पाएं तो यही हमारे पास यह natural numbers की series है तो सबसे पहले क्या हमारे पास उसमें step था कि आपको net term को find out करने अगर नहीं given तो and then उसके बाद terms को sigma की form में लिख लेंगे और then जो formulas हैं उनको put कर लेंगे तो वही हम इसमें करने वाले हैं इसको देखें अगर हम तो हमारे पास net term होगी r, r plus 1 and r plus 2 solve करेंगे इनको इन दोनों को मैंने multiply किया है then r के multiply हर एक के साथ होगी तो मुझे मिला r q plus 3 r square plus 2 r तो ये last term हमारे पास मिल गई है इसको sigma के लिए denote कर देंगे and हर एक को separate कर लेंगे तो हमारे पास यहां cube वाला formula लग रहा है sum का यहां square वाला और यहां पर sum to natural numbers का put कर लेंगे formula हमारे पास solve करके कुछ इस सरीके से आया and अब हम इसको 3 की multiply करेंगे 1 by 6 से and इसकी multiply करेंगे तो हमारे पास इस सरीके की terms आएंगी अब यहां पर मैं क्या कर रही हूँ n और n plus 1 को common ले रही हूँ तो मुझे यह मिला and अब हम इसको further solve करेंगे तो friends हमारे पास solve करके कुछ इस सरीके की equation आई तो यह हमारे पास sum का formula हमें मिला उस given series के लिए अगला question देखते हैं friends अब हमारे पास इसका last question है 1 multiply 3 multiply by 5 and ऐसे ही यह आपके multiple चलता जा रहा है series में 3 into 5 into 7 and इनके बीच में 2-2 का difference बन रहा है तो यह series हमें हापे given है तो उसके लिए अब इसके बाद हम क्या करेंगे सबसे पहले r8 term हमें नहीं given वो बनाने की कोशिच करेंगे तो start करते हैं कि कैसे हम derive कर सकते हैं इस given series में से यहाँ पर 2-2 का difference हमें मिल रहा है हर एक की केस में 3-1 तो 2 हो जाएगा 5-3 2 हो जाएगा and as it is यह चलता जा रहा है तो इस केस में यहाँ पर मैं इसको इस सरीके से लिख सकते हूं 2 r-1 2 की जगह गर मैंने 1 यहाँ पर r की जगह मैंने 1 पुट किया तो 2-1 होगा 1 and यहाँ पर अगर 1 किया तो 2-1 होगा 3 and यहाँ पर 1 पुट किया तो 2-3 होगा 5 and ऐसे ही so on हमारा यह चलता जाएगा अगर हम इस net term के अंदर इस हर एक value को पुट करते रहेंगे तो तो यहाँ पर मेरे पास solve करके कुछ इस तरीके से equation आई इन दोनों को multiply करेंगे तो यह हमें मिला इनको solve किया 4R square plus 8R plus 3 and further हम इसको solve करेंगे तो हमारे पास आया 8R cube plus 12R square minus 2R minus 3 so therefore now अब हमें series के लिए formula हमें लगाना है तो पहले उसको sigma notation form में लिख लेते हैं हमारे पास यह हो जाएगा cube and यह हो जाएगा square के लिए and यह हो जाएगा R और यह हमारा constant रहेगा तो इसके लिए हमारे पास कुछ इस तरीके से formulas मिले एक multiply by cube वाला formula, square वाला formula and यह अपना R जो हमारा sum निकल रहा है natural numbers के लिए जिनमें कोई power नहीं है उसके लिए formula है and last only time के लिए यह 3 तो हमारे पास यह solve करके कुछ इस तरीके के equation मिलेगी and अब हम इसमें से N common ले लेंगे common लेने के बाद solve कर लेंगे तो हमारे पास final answer आएगा N bracket में 2N q plus 8N square plus 7N minus 2 तो ऐसे इस तरीके के series को आपने इस formula का implementation करके find out करना है sum तो इस तरीके के series को आप कैसे identify करेंगे यह तरीका हमने देखा कि वो AP और GP आपकी किसी progression की तरह नहीं होगी and इसमें natural numbers का continuation आप कर रहेगा and कैसे implement करना है वो हमने देख लिया है अगर आपके कोई भी doubts हैं किसी जसे ही chapter complete हो गया है तो आप हमें telegram में अपना query जो भी रहेगी वो message कर सकते हैं अगर आपको हमारी videos पसंद आए तो like करें हमारी आगे आने वाली videos में update रहने के लिए subscribe करें और दोस्तों अगर आपके कुछ suggestions हैं तो हमें comment करें थांक यू